आज हम लोग इस Video में बात करेंगे, जानेंगे, समझेंगे कि Lineup आने के बाद, Toss होने के बाद team बनाना चाहिए या फिर पहले बनाना चाहिए। यानी कि Dream11, my11circle या फिर कोई सी Fantasy app में जब आप team बनाना चाहते हो किसी भी मैच में, उसके लिए आपके पास दो सिचुएशन रहता है। यानी कि आप जो है Toss होने के पहले, Lineup आने से पहले team बना सकते हो या फिर उसके बाद बना सकते हो। तो इन दोनों में से कौन सा Best तरीका है, पहले बनाना चाहिए या फिर बाद में बनाना चाहिए, उसके बारे में बात करेंगे, समझेंगे कौन सा Best तरीका है या फिर क्या करना चाहिए आपको, उसके बारे में जानना चाहते हो तो इस Video को ध्यान से देखिए, शुरू से अंत तक देखिए, क्योंकि मैं इस Video के अंदर में आपको बताने वाला हूँ, समझाने वाला हूँ एक बहुत ही ज़बरदस्त तरीका, एक बहुत ही बेहतरीन तरीका team बनाने के लिए, teamcreate करने के लिए। यह तरीका जान के आप जो है बेहतर तरीके से team बना सकते हो। हो सकता है कि आप जो है जो बताने वाला हूँ इस Video के अंदर में उसे आप जानते होंगे, और हो सकता है कि आप नहीं भी जानते होंगे, क्या पता कुछ भी हो सकता है। ओके, तो चलिए ज़्यादा बातें ना करते हुए सीधे बात करते हैं, मुद्दे की बात करते हैं। यानी कि Toss होने के बाद या फिर Lineup आने के बाद team बनाना चाहिए या फिर पहले बनाना चाहिए, उसके बारे में बात करते समझते हैं। तो चलिए जानें। तो देखिए, आप जो है Toss होने के बाद या फिर Toss होने से पहले, Lineup आने के बाद या फिर Lineup आने से पहले teamcreate कर सकते हो। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अभी तक आप ऐसे ही करते थे होंगे, करते थे ना, या फिर करते हैं ना, ये पूरा पूरी आप ही के ऊपर डिपेंड करता है कि आप जो है किस प्रकार से team बनाना चाहते हो, आप किसमें कंफर्टेबल हो, यानी कि पहले बनाने में कंफर्टेबल हो या फिर बाद में बनाने में कंफर्टेबल हो। ये सिचुएशन हर एक व्यक्ति के ऊपर अलग-अलग हो सकता है। लेकिन बड़ा सवाल ये है कि क्या ये Best तरीका है पहले बनाना और बाद में बनाना? तो आज हम लोग इस Video के अंदर में इसी सवाल का जवाब खोजेंगे, इसी क्वेश्चन का आंसर जानने की कोशिश करेंगे। ओके, तो देखिए, जैसे अभी आप लोगों को बताया कि आप जो है पहले भी team बना सकते हो या फिर बाद में भी बना सकते हो, Lineup आने के बाद या पहले, या फिर Toss होने से पहले या फिर Toss होने के बाद, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन ये Best तरीका नहीं है। अब आप बोलोगे भाई तो क्या तरीका है, तो सुनिए, ध्यान सुनिए, बात को समझिए कि क्या Best तरीका है team बनाने के लिए। किसी भी मैच के लिए team बनाने का Best तरीका, बेहतरीन तरीका यही है कि आप जो है Toss होने से पहले और Lineup आने से पहले ही teamcreate कर लो। ओके, teamcreate कर लो, उसके बाद बाद में जब Toss होगा, Lineup आ जाएगा, उसके बाद उसे एडिट कर लेना। तो इसमें देखिए ये Best तरीका क्यों है उसे जानिए। जब आप Toss होने से पहले और Lineup आने से पहले teamcreate करते हो तो आपके पास मेन चीज़ होता है जो कि बहुत बड़ा हथियार है आपके पास, और वो है टाइम। आपको टाइम मिलता है, समय मिलता है, बहुत ज़्यादा समय मिलता है, कुछ घंटा होगा, कुछ मिनट होगा या फिर एक आध दिन भी हो सकता है। इस प्रकार से आपके पास टाइम बहुत रहेगा। यदि आपके पास ज़्यादा समय है, ज़्यादा टाइम है, तो आप जो है ज़्यादा सोच सकते हो, ज़्यादा एनालाइज कर सकते हो, ज़्यादा कॉम्बिनेशन बना सकते हो team का, प्लेयर लोग के बारे में बढ़िया रिसर्च कर सकते हो, ग्राउंड के बारे में, पिच के बारे में, सब कुछ आप अच्छा से एनालाइज करने के बाद, सोच समझने के बाद आप यहाँ पर team बना सकते हो। यदि आप Lineup आने से पहले और Toss होने से पहले team बनाते हो तो आपके पास बहुत ज़्यादा समय रहेगा। आप अपने मर्जी के हिसाब से यूनिक से यूनिक team बनाने की कोशिश करोगे और बना पाओगे। तो पहला स्टेप आपका यही है team बनाने के लिए कि आप जो है lineup आने से पहले, Toss होने से पहले ही अपना teamcreate कर लिए। आप जितना भी team बनाना चाहते हो, जितना भी आप teamcreate करना चाहते हो, एक से लेके पाँच, दस, पंद्रह, बीस जितना भी हो सके, हर एक ऐप का, हर एक एप्लीकेशन का अलग अलग होता है मैक्सिमम team बनाने का लिमिटेशन। तो आप जो है अपनी मर्जी के हिसाब से, अपने कैपेसिटी के हिसाब से पहले ही teamcreate कर लेना lineup आने से पहले और Toss होने से पहले ही। ओके, इतना कर लिए पहला स्टेप। उसके बाद जब Toss हो जाएगा, lineup आ जाएगा, तो आपको अपने team को एडिट करना है। एडिट करने के लिए आपको बहुत सारी बातों को ध्यान में रखते हुए एडिट करना है। जैसे कि आप team पहले क्रिएट किए हो, उसमें से कोई एक आध प्लेयर नहीं खेल रहा है तो आप उसे एडिट कर सकते हो, यानी कि उसके जगह में दूसरे किसी प्लेयर को आप रख सकते हो जिसे आप चाहते हो, जिसे आप पसंद करते हो, या फिर आपको लग रहा है कि वो प्लेयर बढ़िया परफॉर्म कर सकता है, उसे आप रख सकते हो। या फिर इसके अलावा यदि आपके team में से सभी कोई खेल रहा है लेकिन कोई ऐसा प्लेयर अभी lineup में आया है, team में इन्वॉल्व हुआ है जो पहले नहीं खेला था और वो जो है बढ़िया चलता है, बढ़िया परफॉर्म है उसका, इस मैच में खेलने का ज़्यादा चांस है, यानी कि बढ़िया परफॉर्म कर सकता है, आपको इस प्रकार से लग रहा है, तो आप जो है उसको अपने team में रख सकते हो, इन्वॉल्व कर सकते हो किसी दूसरे प्लेयर को हटा के अपने team से। तो इस प्रकार से आप जो है अपने हिसाब से team को एडिट कर लीजिए। एडिट कर लिए, एडिट करने के बाद अब आपका team जो है परफेक्ट team बन जाएगा, एक बेहतरीन team बन जाएगा। यानी कि आप पहले क्रिएट किए अपने जितने भी team है उसको Toss होने से पहले, lineup आने से पहले, उसके बाद जब Toss हो गया, lineup आ गया, आप अपने team को जितना भी team है सबको एडिट कर लिए। एडिट करने के बाद आपका team जो है बन गया, एक बेहतरीन तरीके से बन गया, यानी कि आपका सब team बेहतर तरीके से बन गया बोल सकते हो। ओके, तो इस प्रकार से आप जो है अपने team को परफेक्ट team बना सकते हो, अपने team को बेहतरीन team बना सकते हो, अपने team को विनिंग वाला team बना सकते हो। तो आज के बाद आप जो है अभी मैं आप लोग को बताया उस हिसाब से team बनाइए, teamcreate करिए, यानी कि Toss होने से पहले और lineup आने से पहले अपने team को क्रिएट कर लीजिए। उसके बाद जब Toss हो जाता है, lineup आ जाता है, उसके बाद अपने team को एडिट करिए। ओके, समझ में आया ना? आप ऐसे गलती मत करना कि lineup आने के बाद आप सोचते हो कि मैं team बनाऊंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ऐसे कभी मत सोचना, ऐसे गलती मत करना। यदि आप इस प्रकार से करोगे तो आपके पास मात्र कितना टाइम रहेगा पता है? केवल आधा घंटा रहेगा, आधा घंटा भी नहीं रहता है बोल सकते हो, यानी कि 20 मिनट से लेके 25 मिनट 30 मिनट के बीच में आपका टाइम रहता है अपने team को बनाने के लिए, एडिट करने के लिए। तो उस समय यदि आप मल्टीपल team बनाते हो या फिर कम भी team बनाना चाहते हो, परफेक्ट team आप नहीं बना सकते हो, क्योंकि आपके पास बहुत कम समय रहेगा और आपको सोचने के लिए भी बहुत कम समय मिलेगा। तो समय कम होने की वजह से आप जो है बेहतर team नहीं बना पाओगे, क्योंकि प्रेशर रहेगा, जल्दी बनाना जल्दी बनाना है, टाइम कम है, टाइम कम है। इस प्रकार से आप जो है सोचने लगोगे, हड़बड़ाने लगोगे और हड़बड़ी में आप गड़बड़ी कर ही लोगे।
ये निश्चित है, क्योंकि कुछ भी काम हड़बड़ी में परफेक्ट नहीं होता है, गड़बड़ी होता ही है, यानी कि कोई भी काम हड़बड़ी में सही तरीके से नहीं होता है। तो इसलिए आपको जो है Toss होने के बाद, Lineup आने के बाद team नहीं क्रिएट करना है, पहले ही क्रिएट करके रखना है, फिर बाद में आपको उसे एडिट करना है Lineup आने के बाद, Toss होने के बाद। ओके, इतना समझ में आया ना? तो आज के बाद आप जब भी team बनाते हो तो अभी मैं आप लोग को जो बताया प्रोसेस, उस हिसाब से ही team बनाना, teamcreate करना। ओके, अगर आप ऐसा नहीं करते हो तो आप जो है एक परफेक्ट team, एक बेहतरीन team, एक विनिंग वाला team नहीं क्रिएट कर सकते हो, नहीं बना सकते हो। इसीलिए यदि आपको जीतना है Dream11, my11circle या फिर कोई सा भी Fantasy app में, तो आपको जो है इस प्रोसेस को फॉलो करना ही पड़ेगा, तभी जाके आप जो है एक बेहतर team बना सकते हो, विनिंग वाला team बना सकते हो। आपका team जो है अच्छा बनेगा, परफेक्ट बनेगा। आप मुझे कमेंट करके बताना कि आप जो है इससे पहले, यानी कि यह Video देखने से पहले किस प्रकार से team बनाते थे, किस प्रकार से teamcreate करते थे, ये मुझे बता सकते हो। ओके, और लास्ट में आप लोग को मैं और एक बात बोलना चाहूँगा कि आप जो है जब भी team बनाते हो तो खुद का team बनाइए, किसी के दिए हुए team से मत खेलिए, किसी के दिए हुए team पे भरोसा मत करिए, अपने team पे भरोसा करिए, खुद का team बनाइए। इससे होगा यह कि आप जो है team बनाने पे सीख जाओगे, भले शुरू में नहीं सीखोगे लेकिन बाद में धीरे धीरे सीख जाओगे, तो कुछ समय के बाद आप जो है धीरे धीरे सीखने के बाद एक बेहतर team बनाने लग जाओगे। और यह जो आपके लिए फ़ायदा होगा, क्योंकि आप जो है अभी team बना रहे हो Fantasy app में और फ्यूचर में भी बनाओगे Fantasy app में team, तो आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। तो आपके लिए यही सलाह है कि आप जो है खुद से team बनाने की कोशिश करिए, जितना हो सके खुद का ही teamcreate करिए। आप हारते हो चाहे जीतते हो, हार भी रहो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, teamcreate करने नहीं जान रहे हो, नहीं आ रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि शुरू में हर किसी को हर चीज़ नहीं आता है, वह धीरे धीरे सीखने के बाद ही होता है, आता है बोल सकते हो। ओके, तो आपको जो खुद का team बनाना है, खुद से क्रिएट करना है, खुद के लिए क्रिएट करना है। ओके, और साथ ही साथ इससे पहले मैं आप लोग को जो प्रोसेस बताया था team बनाने के लिए, यानी कि Toss होने से पहले और Lineup आने से पहले आप खुद का teamcreate कर लीजिए अपने से। उसके बाद जब Toss हो जाता है, Lineup आ जाता है, उसके बाद अपने team को एडिट करिए अपने हिसाब से। तो इस प्रकार से आपको जो है teamcreate करना है, इसी प्रोसेस को फॉलो करना है। ओके, तो अभी मैं आप लोग को जो बताया आपको समझ में आया ना? समझ में आया तो बहुत अच्छी बात है। यदि फिर भी आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है team बनाने के संबंध में, कुछ पूछना चाहते हो, कुछ जानना चाहते हो, तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। ओके, मैं आपके कमेंट का जरूर रिप्लाई करूंगा, तो ये बात को भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो चलिए, Video हेल्पफुल लगा हो और पसंद आया हो तो Video को जरूर लाइक कर देना, और यदि आप नए हो मेरे चैनल में तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं इसी तरह का हेल्पफुल Video इस चैनल में हमेशा लाते रहता हूं। तो चलिए मिलते किसी नए टॉपिक के साथ किसी नए Video में, तब तक के लिए जय जय, बाय बाय।